हेलो NEET वालों, कैसे हो आप सब? तो ये क्वेश्चन है आज का कि do I regret doing BDS, कि क्या मेरे को कोई REGRET है कि मैंने BDS करा है? तो बेटा सबसे पहली बात ये है कि जब भी आपने लाइफ में कोई डिसीजन लेना है, या तो लो मत, और अगर ले ही लिया है, राइट, तो बहुत ही सोच समझ के लो उस डिसीजन को। और मैं अपनी बात करूँ, फ्रैंकली अपनी पोजीशन की बात करूँ, तो जब जब मैंने BDS में एडमिशन लेने का सोचा था तो उस टाइम ऑब्वियसली आप थोड़ा सा डबल माइंडेड रहते ही हो, थोड़ा सा दुख भी होता है कि यार सोचा तो था MBBS करने का, लेकिन अचीव नहीं कर पाए और सेकंड चॉइस हमें BDS लेना पड़ रहा है। और थोड़े से दुविधा में भी हमेशा रहते हो कि BDS करेंगे तो क्या मतलब सिर्फ दांतों के डॉक्टर बनेंगे, और BMS कर लें तो फुल बॉडी के डॉक्टर बन जाएंगे। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती हैं, आप इधर से उधर जाते भी हो, अपना दिमाग भी आप उस टाइम थोड़ा सा कंफ्यूज स्टेट में रहता है कि क्या करें, BDS करें, BMS करें, MBBS नहीं मिल रही। दिमाग का तो आप सबको खुद ही पता है क्या चल रहा होता है। जितने कमेंट्स मुझे आते हैं मैं देखती रहती हूँ, बच्चे बहुत कंफ्यूज हैं, इवन पेरेंट्स बहुत कंफ्यूज हैं कि क्या है। तो चलिए अपनी जर्नी की बात करती हूँ। तो बेटा जब मैं BDS की एडमिशन लेने गई थी कॉलेज में, तो आपको एक अच्छी अच्छी वही हार्ट बीट वाली फीलिंग आना शुरू हो जाती है कि अल्टीमेटली बिकॉज आप तो डॉक्टर ही बनने जा रहे हो ना, डॉक्टर तो नाम के आगे लगना ही है। बेसिक तो हर NEET एस्पिरेंट का यही एक सपना है कि नाम के आगे डॉक्टर लग जाए, ठीक है। तो फिर जब हम BDS करके आ, करने लग गए थे, अपना फर्स्ट ईयर हो गया, सेकंड ईयर हो गया, थर्ड ईयर हो गया, फाइनल ईयर तक आते आते आपको रियलाइजेशन हो जाता है कि भाई साहब ये तो बहुत ही सैचुरेटेड फील्ड है, क्या करेंगे, कैसे होगा, टेस्ट निकल नहीं रहे हैं, governmentjobs का नहीं निकल रहा है। तो मुझे अभी भी याद है, हम लोग थे तब फाइनल ईयर में और हमारे जो सीनियर्स थे इंटर्नशिप के, तो वहाँ पे एक मीटिंग हुई थी हमारे सब जो फाइनल ईयर एंड इंटर्न्स की उन्होंने रखी थी, और उस मीटिंग में सब लोग बात कर रहे थे कि भाई बैच वाइज सीटें बढ़ा दी जाएं वहाँ पे। और तब मैंने खड़े होके, I still remember, मैं ही उन सब बच्चों में एक बच्ची थी जिसने बोला कि नहीं, बैच वाइज सीटें बढ़ाने का मतलब क्या होता है कि लाइक कमीशन का एक जो है फिफ्टी फिफ्टी रेशो ही हमेशा रहना चाहिए कि जो बच्चे बैच वाइज आना चाहते हैं अच्छी बात है आप बैच वाइज आइए, लेकिन एक चांस उनको भी मिलना चाहिए कि जो मेरिट के थ्रू आना चाहते हैं, जो कंपटीशन फाइट करना चाहते हैं। हाँ, ये ज़रूर आप बात करिए जाके गवर्नमेंट से, या इसके ज़रूर आप मोर्चा निकालिए कि भाई साहब जो ये टेस्ट है ये साल में एक बार होना चाहिए। बट ये तो कोई बात नहीं हुई कि सेवेंटी परसेंट आप बैच वाइज कर दीजिए और थर्टी परसेंट ये चीज़ कर दीजिए, बिकॉज मेरिट को तो हमेशा कोई ना कोई चांस मिलना चाहिए ताकि दोनों वेज ओपन रहें, राइट। तो बात आ जाती है REGRET की। तो देखिए स्टार्टिंग में स्ट्रगल बहुत है BDS में, मेंटल प्रेशर भी बहुत है, क्या करे, क्या ना करे, मिडिल क्लास के बच्चों के लिए स्पेशली। बट आप मेरे से पूछे कि मैंने REGRET किया है तो नहीं, मैंने REGRET नहीं किया है। कभी कभी मन में आ ज़रूर जाता था स्टार्टिंग ईयर्स में कि यार मतलब वो चीज़ थोड़ा सा मिसिंग है, क्योंकि जैसे हम थर्ड ईयर में आते हैं BDS के तो हम स्टेथो लेते हैं, क्लिनिकल्स रहते हैं हमारे सर्जरी और मेडिसिन के, जैसे कि MBBS स्टूडेंट्स ही होते हैं। तो जब आप फर्स्ट टाइम स्टेथो लेते हो तो जब हमें हमारे प्रोफेसर ने कहा था कि आप लोगों ने स्टेथो लेके आना है, तो हम सोच रहे थे यार स्टेथो स्टेथो से हमने करना क्या है। आप हमें साउंड्स वगैरह बताई जाती हैं और फर्स्ट ईयर में भी आप फिजियो के उसमें जब आप बीपी चेक करना देखते हैं और जब फर्स्ट टाइम स्टेथो को होल्ड करते हैं तब भी बहुत अच्छी फीलिंग आती है कि हाँ भाई ये स्टेथो लेना ही तो हमारी एक इच्छा थी, राइट। तो आप यकीन नहीं मानेंगे, मिडिल क्लास फैमिली से आने के कारण मैंने स्टेथो नहीं ख़रीदा था। मैं अपने सीनियर के पास गई, वहाँ से मैं लेके आ गई उनसे कि मैम प्लीज़ मेरे को स्टेथो दे दीजिए। तो कॉलेजेस में ऐसा ही चलता है, हम फाइनल ईयर के बच्चों से ले लेते हैं थर्ड ईयर में और फिर हम बाद में उनको मैम्स को वापस कर देते हैं। हमारे कॉलेज में मैम्स बोलते थे जो भी आपके सीनियर्स रहते थे, राइट। तो फिर आ गई बात REGRET करने की, तो REGRET तो मुझे कोई नहीं है बिकॉज़ मैं, मेरी शादी जिनसे हुई है वो खुद भी एक MBBS डॉक्टर है और अपना सारा फाइट करके आए हैं वो। उन्होंने भी NEET का स्ट्रगल देखा है, अपनी मिडिल क्लास फैमिली का स्ट्रगल और अपनी NEET में बार बार एक ड्रॉप के बाद दूसरा ड्रॉप, तीसरा ड्रॉप, चौथा ड्रॉप, तो ऐसे इतने सारे ड्रॉप्स लेके जब फाइनली उनका ड्रीम कम ट्रू हुआ और उन्होंने इसमें एंट्री की है। तो आप बेटा मानेंगे नहीं, 2007 में भी सरकारी में MBBS डॉक्टर की भी सैलरी अठारह हज़ार रुपये थी जब उन्होंने स्टार्ट किया है। और मैंने जब 2012 में सर्विसेज अपनी ज्वाइन की थी तो हमारी इक्कीस हज़ार थी सैलरी, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड छः छः साल का होता था। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, बट REGRET की आप बात करें तो REGRET, REGRET मुझे नहीं है, क्योंकि मुझे पता है अब पॉसिबिलिटीज़ का, क्योंकि मेरा ऐसा तो है नहीं कि पीछे से कोई था कि जिसने आ, हमें बताया हो कि हाँ बेटा चलो BDS में हम तुम्हारे पीछे खड़े हैं, हम तुम्हें सपोर्ट करेंगे। मिडिल क्लास के बच्चे को तो खुद ही सब कुछ करना होता है। और मैंने जो अपना स्ट्रगल किया है, क्योंकि मैंने अपना स्ट्रगल कोशिश की थी कि MDS करूँ या ना करूँ, कि जॉब करूँ कि ना करूँ, अपने बेसिस पे अपने स्ट्रगल से मैं बिना you know कोई BDS में करने के बाद कोई प्रॉपर मेंटर नहीं था, कोई रिश्तेदारी में नहीं था, तो मैंने अपने ट्रिब्यून से मैं क्लासीफाइड एड्स देखती थी, उसके थ्रू मैंने एड्स देख के क्लिनिक और एक नर्सिंग कॉलेज में अपनी स्टार्टिंग की जॉब्स की हैं। और वो जाके मैंने संगरूर पंजाब में की है, डबल शिफ्ट की जॉब्स की हैं, अपना पैसा अर्न किया है उसमें। उसके बाद मैंने स्विच ओवर की है अपनी वो वो भी दोबारा से ट्रिब्यून में क्लासीफाइड एड्स देखते हुए माता नानकी चैरिटेबल हॉस्पिटल है आनंदपुर साहिब में, वहाँ पे मैंने रिज्यूमे भेजा और वहाँ पे जाके जॉब करी। और जब मैं वहाँ जॉब करती थी तब भी मैं अपना देखती रहती थी कि इससे बेटर कुछ हो सकता है क्या लाइफ में, और साथ में अपनी तैयारी करती रहती थी टेस्ट की, आपके सर्विस के एग्ज़ाम्स जब भी निकलते हैं। पहला जब एग्ज़ाम दिया तो वो नहीं क्रैक हो पाया था, सेकंड एग्ज़ाम जब मैंने कमीशन का दिया वो मेरा क्रैक हुआ। फिर इवन मैं उसमें वे करती थी <coughs> सॉरी कि मैं गवर्नमेंट सर्विस ज्वाइन करूँ या ना करूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं जितनी मेरी सैलरी गवर्नमेंट सर्विस में थी उससे डबल मैं अपना प्राइवेट में कमा रही थी और वो भी आप देखिए खुद कंसल्टेंट का काम कर रही थी और पेशेंट को डीलिंग कर रही थी और शायद खून में था कि मिडिल क्लास फैमिली से हैं तो हिम्मत नहीं हारनी है, आप अपना काम करिए, hard work never goes waste और बेटा मेरा नहीं गया वेस्ट, राइट। तो फिर और अगर मैं प्राइवेट, ये मेरी हार्डवर्क का ही वो था कि जब मैंने अपनी प्राइवेट जॉब छोड़नी थी, जब मैंने उनको बताया कि मेरा गवर्नमेंट में सिलेक्शन हो गया है, तो उन्होंने मेरे को ऑफ़र करा कि हम आपके यहाँ पे और बढ़ा देते हैं सैलरी ताकि आप यहीं पे रुक जाओ, यू आर वर्किंग गुड। तो बेटा hard work never goes waste waste, तो इट्स लाइक that. और उसके बाद जब आप आ जाते हो अल्टीमेटली आपको रियलाइज़ हो जाती हैं चीज़ें। अब मुझे गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हुए जी बारह साल हो गए हैं मेरे को गवर्नमेंट सेक्टर में। तो अब इसमें ऐसा है कि जब MBBS वाले डॉक्टर को जब दांत की प्रॉब्लम होती है तो वो हमारे पास ही आ रहा है, वो खुद तो नहीं ठीक कर सकता, उसको फिलिंग खुद तो नहीं कर लेगा, आरसीटी खुद तो नहीं कर लेगा, सर्जिकल एक्सट्रैक्शन खुद तो नहीं कर लेगा। तो BDS अपने आप में एक स्पेशलिटी है। जैसे आंखों के डॉक्टर हैं वो आंखों का ट्रीटमेंट करते हैं, कान के डॉक्टर कान का ट्रीटमेंट करते हैं, आफ्टर स्पेशलाइजेशन स्किन का स्किन में करते हैं, मेडिसिन का मेडिसिन में करते हैं, सर्जरी का सर्जरी में करते हैं। तो इस तरह का दांतों का एक अपना स्पेशलाइजेशन है। प्लस जो सबसे बड़ा पॉइंट है कि आप इसमें आपकी फैमिली लाइफ सफ़र नहीं करती। अब मेरे हस्बैंड हैं MBBS, जब भी देखो वो यहाँ पे मैं गाँव के एक हॉस्पिटल में हिमाचल प्रदेश के इंटीरियर में पोस्टेड हूँ, शिमला के इंटीरियर में कोटगढ़ में, तो यहाँ पे अकेले डॉक्टर हैं वो एक सिविल हॉस्पिटल में। तो जब भी देखो वो चले होते हैं पेशेंट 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 देखने इमरजेंसी ड्यूटीज़ में। हमारा BDS वालों का ये है चार बजे के बाद हम लोगों के पेशेंट्स नहीं है, चार बजे तक आप अपना आ, कर लीजिए पेशेंट्स। अभी मैं यहाँ पे गांव में पोस्टेड होते हुए भी रूट कैनाल ट्रीटमेंट्स कर रही हूँ, सर्जिकल एक्सट्रैक्शंस कर रही हूँ। सर्जिकल एक्सट्रैक्शंस हमारा वो हिस्सा होता है कि जब हम दांत निकालते हुए टूट जाता है तो उसको हम सर्जरी से निकालते हैं, राइट, माइनर सर्जरी से निकालते हैं, जिसमें कि आपको बोन में आप ड्रिल करते हो, बोन में एक चीज़ल मैलेट होता है, ठक ठक की आवाज़ें आती रहती है, ऑर्थो की फुल फील ले रहे होते हो आप। तो बेटा अगर आप काम करना चाहते हो तो आपको कोई डर्थ नहीं है, है ना, डर्थ ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। इवन आप अपना क्लिनिक खोलोगे, आपका हाथ अच्छा है तो पेशेंट आपके पास आएगा ही आएगा। पेशेंट को एक अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत होती है। आजकल पैसे की किसी के पास कमी नहीं है, है ना। आप ढंग से पेशेंट से बात कर लीजिए, पेशेंट खुश है उस चीज़ में, तो ये तो आपकी कैपेबिलिटी है। देखिए सैचुरेशन किस फील्ड में नहीं है, सैचुरेशन हर फील्ड में है, लेकिन सर्वाइव तो वही कर पा रहा है कि जो अपना हार्डवर्क हंड्रेड परसेंट अपना दे रहा है। तो आप किसी भी फील्ड में, मेरा आपको यही एक मैसेज रहेगा कि आप अपना ऑनेस्ट वर्क, हार्ड वर्क आप करते रहिए, आप फेल नहीं होंगे। और फिर से बात आ जाती है कि do I really you know regret doing B D S? No, I don't. Starting में ज़रूर लगता था, लेकिन अभी no, I know I have capability. आज की डेट में अगर मैं अपना प्राइवेट क्लिनिक भी अगर मेरा होता तो मैं अगर उसमें हार्ड वर्क कर रही होती तो अगर मैं स्टार्टिंग के BDS मैंने कंप्लीट किया था अपना नवंबर दिसंबर 2009 में, और उसके बाद 2010 से मैंने अर्न करना शुरू कर दिया था। 2012 में मैं प्राइवेट में अपना बना रही थी पैसा। ऐसा नहीं है कि हम पेशेंट्स कर रहे थे और पेशेंट को डील करने के बहुत सारे इनोवेटिव मेथड्स होते हैं, आप खुद अपने दिमाग से अपना सोचते हो। पहली बात तो ये रहती है कि कभी पेशेंट से झूठ मत बोलो, कोई भी पॉसिबिलिटीज़ है और पैसे के पीछे एकदम से मत भागो। मैंने अपने प्रोफेशन में हमेशा ऑनेस्टी दिखाई है एंड uh, उस टाइम भी मैंने आपको अभी एक हिंट दे दिया था कि जब हम गवर्नमेंट में आए थे तो I was sceptical कि मैं जाऊँ कि ना जाऊँ, क्योंकि I was already earning double of what was my starting salary in government sector. तो मैं प्राइवेट में उतना डबल बना रही थी। तो आप सोचिए, ये मेरे स्टार्टिंग के करियर ईयर्स की बात है, 2009 के दिसंबर के मैं पास आउट हुए हुए मैं 2011 में ऑलरेडी उतना कर रही थी, अप, वो भी अपने प्योर अपने मेरिट के बेसिस पे। तो ऐसा ही ऐसी बात है बेटा, no I don't regret doing BDS। बाकी कोई और क्वेश्चन हो तो आप छोड़िएगा। हर हर महादेव, जय श्री राम, भगवान सबका भला करे। Take care.